प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा छठी का गणित है ये, अध्याय एक, अपनी संख्याओं की जानकारी। प्रश्नावली एक दशमलव दो का पहला सवाल है ये, और इस समय आप देख रहे हैं स्टूडेंट पोर्टल यूट्यूब चैनल। किसी स्कूल में चार दिन के लिए एक पुस्तक प्रदर्शनी आयोजित की गई। पहले, दूसरे, तीसरे और अंतिम दिन खिड़की पर क्रमशः एक हज़ार चौरानवे, अट्ठारह सौ बारह, दो हज़ार पचास और दो हज़ार सात सौ इक्यावन टिकट बेचे गए। इन चार दिनों में बेचे गए टिकटों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखो यहाँ पे हमने पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन कितने टिकट बेचे गए उनकी संख्या यहाँ से उठा के यहाँ लिख दी है एक हज़ार चौरानवे, अट्ठारह सौ बारह, दो हज़ार पचास और दो हज़ार सात सौ इक्यावन। और इन इन चारों को जोड़ा तो यहाँ पर आया सात हज़ार सात सौ सात। मतलब इन सभी चार दिनों में कितने टिकट बेचे गए? सात हज़ार सात सौ सात। इनका टोटल आप वीडियो को रोक कर देख सकते हैं। यहाँ पर मैं अगर करूँगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। सवाल नंबर दो, शेखर एक प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी है। वह टेस्ट मैचों में अब तक 6980 रन बना चुका है। वह 10,000 रन पूरे करना चाहता है, उसे कितने और रनों की आवश्यकता है? तो देखो 6980 रन बना चुका है, 10,000 रन पूरे करना चाहता है, तो 10,000 में कितने की ज़रूरत है? 10,000 में 6,900 हमने घटा दिए, तो यहाँ पर ये घटा दिए हमने, तो यहाँ पर आए 3020 रन, मतलब इसलिए उसे 3020 रन और चाहिए। ये तीसरा सवाल है, एक चुनाव में सफल प्रत्याशी ने पाँच लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ मत प्राप्त किए, जबकि उसके निकटतम प्रतिद्वंदी ने तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ मत प्राप्त किए। सफल प्रत्याशी ने चुनाव कितने मतों से जीता? सफल प्रत्याशी ने कितने मत प्राप्त किए? पाँच लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ, और निकटतम प्रतिद्वंदी ने तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ। तो ये इसमें से ये घटा दिए तो ये संख्या क्या आई? दो लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ। मतलब सफल प्रत्याशी ने चुनाव कितने मतों से जीता? दो लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ मतों से जीता। चौथा है, कीर्ति बुक स्टोर ने जून के प्रथम सप्ताह में दो लाख पिचासी हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपये मूल्य की पुस्तकें बेची। इसी माह के दूसरे सप्ताह में रुपये चार लाख सात सौ अड़सठ रुपये मूल्य की पुस्तकें बेची गई। दोनों सप्ताह में कुल मिलाकर कितनी बिक्री हुई, किस सप्ताह में बिक्री अधिक हुई और कितनी अधिक हुई? तो देखो जून के पहले सप्ताह में कितनी बिक्री करी? दो लाख पिचासी हज़ार आठ सौ इक्यानवे मूल्य की। दूसरे सप्ताह में चार लाख सात सौ अड़सठ की। तो दोनों सप्ताहों को मिला के हमने संख्या कितनी निकाली? छः लाख छियासी हज़ार छः सौ उनसाठ रुपये की। अब दूसरे सप्ताह बिक्री कितनी अधिक हुई? देखो दूसरे सप्ताह इतनी बिक्री हुई और पहले सप्ताह इतनी हुई, तो ज़्यादा ये है, ज़्यादा में से कम को घटाया थी आया एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ सतहत्तर। तो यहाँ पर कुल बिक्री कितनी हुई? छः लाख छियासी हज़ार छः सौ उनसाठ, और दूसरे सप्ताह जो अधिक बिक्री हुई वो हुई है रुपये एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ सतहत्तर की।
ये पांचवा सवाल है। अंकों छः, दो, सात, चार और तीन में से प्रत्येक का केवल एक बार प्रयोग करते हुए पाँच अंकों की बनाई जा सकने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर ज्ञात कीजिए। तो सबसे बड़ी संख्या कैसे बनाते हैं? जो अंक दिए रहते हैं उनमें सबसे बड़े अंक को पहले लिखते हैं, उसके बाद क्रमशः छोटे छोटे अंक को लिखते जाते हैं। तो ये सबसे बड़ी संख्या है पाँच अंकों की छिहत्तर हज़ार चार सौ बत्तीस, और छोटी संख्या में सबसे छोटे अंक को पहले लिखते हैं, उसके बाद क्रमशः बड़े अंक को। तो ये आ गए तेईस हज़ार चार सौ उनसठ। तो सबसे बड़ी संख्या में से सबसे छोटी संख्या को घटाया तो अंतर कितना आया? इन दोनों घटाने पर अंतर आया बावन हज़ार नौ सौ पैंसठ। ये दोनों संख्याओं का अंतर आया है। ये छठा सवाल है, एक मशीन औसतन एक दिन में 2825 पेज बनाती है। जनवरी 2006 में उस मशीन ने कितने पेज बनाए? तो देखो, औसतन एक दिन में कितने पेज बनाती है? 2825। और जनवरी 2006 में दिनों की संख्या कितनी है? ये दिनों की संख्या है, ये है इकतीस। कोई सा भी साल हो, जनवरी में दिनों की संख्या रहती है इकतीस। अब जनवरी छः में मशीन द्वारा बनाए गए पेचों की संख्या तो एक दिन में बनाती है 2825, तो 31 दिन में 31 गुणित 2825, तो ये गुणा करा तो ये आया सत्तासी हज़ार पाँच सौ पिचहत्तर। ये हमने गुणा करके यहाँ देख भी लिया है, आप चाहो तो वीडियो को रोककर चेक भी कर सकते हो। तो कुल पेंच कितने बनेंगे जनवरी 2006 में? सत्तासी हज़ार पाँच सौ पिचहत्तर। सवाल नंबर सात है ये, एक व्यापारी के पास रुपये अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बानवे थे। उसने चालीस रेडियो खरीदने का आर्डर दिया तथा प्रत्येक रेडियो का मूल्य रुपये बारह सौ था। इस खरीदारी के बाद उसके पास कितनी धनराशि शेष रह जाएगी? तो देखो, एक रेडियो का मूल्य कितना है? बारह सौ रुपये। और चालीस रेडियो का आर्डर दिया उसने, तो चालीस रेडियो का मूल्य कितना हो गया? चालीस गुणित एक रेडियो रेडियो के मूल्य का गुणा कर दिया, तो चालीस गुणित बारह सौ कर दिया तो चार अड़तालीस हज़ार आ गया ये। अब व्यापारी के पास धनराशि कितनी थी? अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बानवे। और आर्डर देने में खर्च धनराशि, आर्डर कहाँ का दिया था? चालीस रेडियो का, तो इनका मूल्य कितना हुआ था? अड़तालीस हज़ार। तो आर्डर देने में खर्च धनराशि अड़तालीस हज़ार, तो इतने में से इतना चले गया, तो व्यापारी के पास शेष धनराशि कितनी रही? अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बानवे में से अड़तालीस हज़ार घटा देते हैं तो यह आएगी संख्या तीस हज़ार पाँच सौ बानवे। ये व्यापारी के पास शेष धनराशि रहेगी। यह आठवां सवाल है, एक विद्यार्थी ने सात हज़ार दो सौ छत्तीस को छप्पन के स्थान पर पैंसठ से गुणा कर दिया।
उसका उत्तर सही उत्तर से कितना अधिक था और संकेत दिया है कि दोनों गुणा करना आवश्यक नहीं है। तो देखो यहाँ पर एक विद्यार्थी ने सात हज़ार दो सौ छत्तीस को छप्पन के स्थान पर पैंसठ से गुणा कर दिया, मतलब करना था छप्पन से, कर दिया पैंसठ से, तो कितने ज़्यादा करा, तो पैंसठ में से हम छप्पन को घटाएंगे। तो देखो सही उत्तर से अधिक कितना हुआ, सात हज़ार छत्तीस दो सौ छत्तीस को गुणा कितने से कर दिया उसने, पैंसठ से, करना कितने से था, छप्पन से, तो पैंसठ माइनस छप्पन मतलब नौ से ज़्यादा कर दिया। तो नौ यहाँ पर इन दोनों का अंतर आया नौ, नौ का इसमें गुणा करा तो ये आया पैंसठ हज़ार एक सौ चौबीस। ये सही उत्तर से ज़्यादा हो गया क्योंकि उसने छप्पन के स्थान पर पैंसठ से गुणा कर दिया, मतलब नौ अंक ज़्यादा से गुणा कर दिया, मतलब इतना ज़्यादा आएगा अंतर। तो उसका उत्तर सही उत्तर से कितना अधिक था, पैंसठ हज़ार एक सौ चौबीस। सवाल नंबर नौ, एक कमीज सीने के लिए दो मीटर पंद्रह सेंटीमीटर कपड़े की आवश्यकता है। चालीस मीटर कपड़े में से कितनी कमीजें सी जा सकती है और कितना कपड़ा शेष बच जाएगा। तो देखो यहाँ पर ये मीटर में दिया है, ये मीटर में दिया है, यहाँ सेंटीमीटर में दिया है। तो इस सवाल को हल करने के लिए हमें मीटर को किसमें बदलना पड़ेगा, सेंटीमीटर में। तो हम जानते हैं कि एक मीटर बराबर कितने सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर। अब कमीज को सीने के लिए कितने मीटर चाहिए, दो मीटर पंद्रह सेंटीमीटर। तो दो मीटर पंद्रह सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में बदल रहे हैं हम। तो दो मीटर लिखा है तो दो गुणे सौ सेंटीमीटर कर दिया, और पंद्रह सेंटीमीटर तो दस पंद्रह सेंटीमीटर, दो का सौ में गुणा करा तो दो सौ सेंटीमीटर, उसमें जोड़ेंगे पंद्रह तो दो सौ पंद्रह सेंटीमीटर। मतलब एक कमीज सीने में कितना कपड़ा लग रहा है, दो सौ पंद्रह सेंटीमीटर। और कुल उपलब्ध कपड़ा कितना है, चालीस मीटर है। तो कुल उपलब्ध कपड़ा चालीस मीटर है, तो चालीस गुणित मीटर को सेंटीमीटर में बदला तो सौ का गुणा करा चार हज़ार सेंटीमीटर। अब यहाँ पर चूंकि रीति से करेंगे, चूंकि दो सौ पंद्रह सेंटीमीटर लगता है बराबर एक कमीज सीने में, इसलिए एक सेंटीमीटर लगेगा बराबर एक बटे दो सौ पंद्रह कमीज सीने में, इसलिए चार हज़ार सेंटीमीटर लगेगा कितने कमीज सीने में, एक बटे दो सौ पंद्रह गुणित चार हज़ार कमीज। अब चार हज़ार में क्या करेंगे, दो सौ पंद्रह का भाग दे देंगे, तो भाग देने पर क्या आ रहा है, अट्ठारह कमीजें। तो अट्ठारह कमीजें तो पूरी हो गई, अब बचेगा कितना कपड़ा, एक सौ तीस सेंटीमीटर। तो देखो यहाँ पर कितनी कमीजें सी जा सकती है, तो अट्ठारह कमीजें सी जा सकती है, और कितना कपड़ा शेष बच जाएगा, एक सौ तीस सेंटीमीटर शेष बच जाएगा। सवाल नंबर दस है, दवाइयों को बक्सों में भरा गया है और ऐसे प्रत्येक बक्से का भार चार किलोग्राम पाँच सौ ग्राम है। एक वेन में आठ सौ किलोग्राम से अधिक का भार नहीं ले जा सकती, ऐसे कितने बक्से लादे जा सकते हैं। तो देखो इस सवाल को हल करने के लिए हमें किलोग्राम को ग्राम में बदलना होगा। तो हम जानते हैं कि एक किलोग्राम के बराबर कितने ग्राम होते हैं, एक हज़ार ग्राम। अब एक बक्से का भार कितना है, चार किलोग्राम पाँच सौ ग्राम, चार किलोग्राम पाँच सौ ग्राम। इसको हमने बदला, चार गुणित किलोग्राम को एक हज़ार ग्राम करा तो ये हो गया चार हज़ार ग्राम, और पाँच सौ ग्राम जोड़ दिया तो चार हज़ार पाँच सौ ग्राम। अब चार हज़ार पाँच सौ ग्राम क्या हुआ, ये ये एक बक्से का भार हुआ है और वेन में भार ले जाने की सीमा कितनी है? 800 किलोग्राम। तो 800 किलोग्राम 800 गुणित किलोग्राम को ग्राम में बदला तो 1000 का गुणा कर रहे हैं हम तो ये इतना संख्या आ गई, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, आठ लाख ग्राम आ गया। तब एक वैन में ले जा सकने वाले बक्सों की संख्या क्या होगी? एक टोटल भार कितना ले जा सकते हैं वैन में, बटे एक बक्से का भार कितना हुआ है। तो ये टोटल है, यहाँ पर आया है, वैन में भार ले जाने की सीमा है आठ लाख ग्राम और एक बक्से का भार कितना निकाला हमने अभी? चार हज़ार पाँच सौ ग्राम। तो आठ लाख ग्राम में से चार हज़ार पाँच सौ ग्राम का भाग देंगे तो ये आएगा एक सौ सतहत्तर दशमलव सात सात। पर अब जहाँ बक्से दशमलव में नहीं आएँगे, इसलिए यहाँ लिखेंगे एक सौ सतहत्तर बक्से इतने लादे जा सकते हैं वैन के अंदर। सवाल नंबर ग्यारह, एक स्कूल और किसी विद्यार्थी के घर के बीच की दूरी एक किलोमीटर आठ सौ पिचहत्तर मीटर है। प्रत्येक दिन यह दूरी दो बार तय की जाती है। छः दिन में उस विद्यार्थी द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। देखो, एक किलोमीटर आठ सौ पिचहत्तर मीटर है तो या तो आप किलोमीटर को मीटर में बदलो एक हज़ार मीटर, और ये आठ सौ पिचहत्तर तो अट्ठारह सौ पिचहत्तर मीटर, और अट्ठारह सौ पिचहत्तर मीटर में भाग दो एक हज़ार का, तो ये आ जाएगा एक ला एक दशमलव आठ सात पाँच किलोमीटर, है ना। तो हमको यहाँ बदलने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक ही जगह मात्रक है, बाकी यहाँ संख्या का गुणा करना है। तो एक स्कूल और किसी विद्यार्थी के घर के बीच की दूरी एक किलोमीटर आठ सौ पिचहत्तर मीटर है, मतलब एक दशमलव आठ सात पाँच किलोमीटर है। अब वो क्या बोल रहा है, प्रत्येक दिन यह दूरी दो बार तय की जाती है। तो प्रत्येक दिन यह दूरी दो बार तय की जाती है, इसका मतलब एक दिन में तय की गई दूरी बराबर दो गुणित ये विद्यार्थी के घर के बीच की दूरी, स्कूल और विद्यार्थी के घर के बीच की दूरी एक दशमलव आठ सात पाँच, इनका गुणा करा तो तीन दशमलव सात पाँच शून्य किलोमीटर आया, जो एक दिन में तय की जाती है। अब छः दिन में कितनी तय की गई दूरी, छः दिन में उस विद्यार्थी द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। तो जो एक दिन में तय की गई उसमें छः का गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा बाईस दशमलव पाँच सौ किलोमीटर, और इसका मतलब हुआ कि बाईस दशमलव पाँच किलोमीटर, यहाँ बराबर का चिन्ह आएगा बाईस दशमलव पाँच किलोमीटर। इसको मीटर में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, बाईस किलोमीटर और पाँच सौ मीटर, ये इसका उत्तर आएगा। ये प्रश्नावली एक दशमलव दो का आखिरी सवाल है। बारहवां सवाल, एक बर्तन में चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर दही है, पच्चीस मिलीलीटर धारिता वाले कितने गिलासों में इसे भरा जा सकता है? धारिता का मतलब ये होता है कि क्षमता, मतलब एक गिलास में कितना पानी आ सकता है या दही आ सकता है, वो मात्रा को बोलते हैं हम धारिता। तो इस सवाल को हल करने के लिए हमें लीटर को मिलीमीटर में बदलना होगा। तो यहाँ पर एक लीटर बराबर कितने होते हैं, एक हज़ार मिलीलीटर। एक गिलास की धारिता कितनी है, पच्चीस मिलीलीटर। इसको बदलने की आवश्यकता नहीं है कि ये खुद मिलीमीटर में है। अब बर्तन की धारिता कितनी है, चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर, चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर। लीटर को मीटर, मिलीमीटर में लिखा एक हज़ार और उसका गुणा करा तो चार हज़ार मिलीमीटर और ये इधर पाँच सौ आया सीधा तीस में जुड़ गया चार हज़ार पाँच सौ मिलीमीटर। अब चूंकि पच्चीस मिलीमीटर दही आता है बराबर एक गिलास में ये, इसलिए एक मिलीमीटर दही आएगा एक बटे पच्चीस गिलास में, इसलिए चार हज़ार पाँच सौ जो बर्तन में दही है, चार हज़ार पाँच सौ मिलीमीटर दही आएगा बराबर एक बटे पच्चीस गुणी चार हज़ार पाँच सौ बटे एक गिलास में, और इसमें इसका भाग देंगे तो कितना आएगा, एक सौ अस्सी आएगा। मतलब ये बर्तन में जो दही है वो कितने गिलासों में आएगा, एक सौ अस्सी गिलासों में आएगा। तो हमने देखा प्रश्नावली एक दशमलव दो के ये सभी सवाल है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।